लालू यादव के बड़े लाल और हसनपुर विधानसभा से विधायक tejpratap yadav की पत्नी aishwarya rai की अपील पर पटना हाई कोर्ट ने सुनवाई की। न्यायाधीश आशुतोष कुमार सिंह और न्यायाधीश जितेंद्र कुमार की खंडपीठ ने दोनों पक्षों के अधिवक्ताओं से ये बताने को कहा कि क्या दोनों पक्षों में सुलह की संभावना है। कोर्ट ने इस मुद्दे पर दोनों पक्षों से अगली सुनवाई में जवाब देने के लिए कहा है। अब इस मामले को लेकर अगली सुनवाई में दोनों पक्षों के साथ उनके अधिवक्ता भी कोर्ट में मौजूद होंगे। tejpratap yadav के वकील जगन्नाथ सिंह ने बताया कि घरेलू हिंसा को लेकर aishwarya rai के विरुद्ध पारित आदेश और भरण पोषण से जुड़े मामले में राशि बढ़ाने को लेकर हाईकोर्ट में अपील दायर की गई थी। मालूम हो कि पिछली सुनवाई में tejpratap yadav को नोटिस जारी किया गया था। वैसे इस मामले की सुनवाई 28 जून को होगी। बता दें कि शाही अंदाज में राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष लालू यादव के बड़े बेटे tejpratap yadav की शादी पटना में साल 2018 में हुई थी। तेज प्रताप ने चंद्रिका राय की बेटी ऐश्वर्या के साथ सात फेरे लिए थे। शादी के कुछ दिनों तक दोनों के रिश्ते अच्छे चले। साइकिल पर ऐश्वर्या को बैठाकर tejpratap yadav ने फोटो खिंचवाया था, जो कि सोशल मीडिया पर तुरंत वायरल हो गया। यह रिश्ता ज़्यादा दिनों तक मधुर नहीं रहा। विवाद की खबरों के आने के बीच एक दिन राबड़ी आवास से ऐश्वर्या रोते हुए बाहर दिखाई दी। कुछ ही महीनों के बाद नौबत तलाक तक आ गई। कभी अपने मनपसंद बहू से मिलने की बात कहने वाली राबड़ी के खिलाफ ही ऐश्वर्या ने मीडिया के सामने बयान दिया। उन्होंने तेज प्रताप की मां राबड़ी देवी और बहन मीसा भारती पर ताने मारने का आरोप लगाए। इसके बाद विवाद बढ़ता गया। फिर ऐश्वर्या वापस अपने मायके रहने लगी थी। इस खबर से सभी चौंक गए थे। ऐश्वर्या ने मीडिया के सामने रोते बिलखते लालू परिवार पर गंभीर आरोप लगाए थे। यहां तक कहा था कि सास राबड़ी देवी ने दहेज के लिए काफ़ी अत्याचार किया, ननदे ताना मारती थी। ऐश्वर्या ने राबड़ी देवी, मीसा भारती और tejpratap yadav के खिलाफ घरेलू हिंसा का केस दर्ज कराया था। अब दोनों के बीच तलाक का मामला कोर्ट में चल रहा है। बता दें कि अभी से लगभग एक महीने पहले ऐश्वर्या ने कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया था, जिसे लेकर कोर्ट ने जवाब देने के लिए tejpratap yadav को नोटिस भी जारी किया। तब ऐश्वर्या को तेईस हजार रुपये प्रति माह गुजारा भत्ता देने का कोर्ट ने आदेश दिया था। इसके बाद वो इस रकम को बढ़ाना चाहती थी। tejpratap yadav के वकील जगन्नाथ सिंह ने मीडिया को बताया था कि तेज प्रताप की तरफ से कोर्ट में उपस्थित हुए और उन्होंने नोटिस को स्वीकार किया। आगे 23 जून को उनकी और कोर्ट में जवाब दायर किया जाएगा। जगन्नाथ सिंह ने बताया था कि घरेलू हिंसा को लेकर aishwarya rai के विरुद्ध पारित आदेश और भरण पोषण यानी कि मेंटेनेंस से जुड़े मामले की राशि बढ़ाने को लेकर पटना हाई कोर्ट में अपील दायर की गई थी। उन्हें तेईस हजार रुपये हर महीने देने का निर्देश दिया गया था, लेकिन वो राशि बढ़ाने के लिए कोर्ट गई हैं, जिस पर कोर्ट का आज आदेश आया है। खैर, इस मामले पर आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। इसके साथ ही बिहार सहित देश दुनिया के और भी खबरों को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अगर Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और फॉलो करें।